हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज इस वीडियो में बात हम लोग करेंगे सप्रसंग व्याख्या की, जो कि आपके एग्जाम में आठ अंक के पूछे जाते हैं। तो हिंदी सौ अंक बारहवीं कक्षा बिहार बोर्ड। तो जैसा कि मैंने अभी आपको टॉपिक बताया सप्रसंग व्याख्या Explanation, तो हिंदी सौ अंक का जो किताब आपका है उसमें दो भाग पढ़ना है। पहला आपका गद्य खंड और दूसरा पद्य खंड। गद्य खंड आपको मालूम है कहानी, लेख, निबंध और पद्य खंड कविता। तो आज इस वीडियो में बात हम लोग करेंगे गद्य खंड से Explanation की। देखिए, जो भी मैं आपको आज Explanation बताऊंगा वो बेहद इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। तो यदि आप चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि इसके बाद मैं पद्य खंड से जो भी इम्पोर्टेंट Explanation है उसका वीडियो मैं आपको अपलोड करूंगा। तो चलिए गद्य खंड स्टार्ट करते हैं। तो पहला आपका Explanation है, सच है जब तक मनुष्य बोलता नहीं तब तक उसका गुण दोष प्रकट नहीं होता। एग्जाम में आपका बिल्कुल सेम ही क्वेश्चन रहेगा, आपको कैसे लिखना है वो समझना है। तो सप्रसंग व्याख्या करे का पहला आपका है कि सच है जब तक मनुष्य बोलता नहीं तब तक उसका गुण दोष प्रकट नहीं होता। तो देखिए आप Explanation व्याख्या कैसे लिखेंगे। प्रस्तुत पंक्तियाँ बालकृष्ण भट्ट रचित बातचीत से उद्धृत है। लेखक का कहना है कि बोलने पर ही मनुष्य की विद्वता एवं मूर्खता प्रकट होती है। जब मनुष्य बोलता नहीं तब तक उसके प्रति कोई राय नहीं बनाई जा सकती। ऐसे आपको लिखना है सप्रसंग व्याख्या। पहले तो ये लिखना है कि प्रस्तुत पंक्तियाँ किस पाठ से ली गई है, उस पाठ के कहानीकार या निबंधकार कौन है, और उसके बाद आपको व्याख्या करना है जो वाक्य दिया रहेगा। तो सच है जब तक मनुष्य बोलता नहीं तब तक उसका गुण दोष प्रकट नहीं होता। तो आंसर आपने समझा कि प्रस्तुत पंक्तियाँ बालकृष्ण भट्ट रचित बातचीत से उद्धृत है। लेखक का कहना है कि बोलने पर ही मनुष्य की विद्वता एवं मूर्खता प्रकट होती है। जब मनुष्य बोलता नहीं तब तक उसके प्रति कोई राय नहीं बनाई जा सकती। तो ये आपका हो गया पहला Explanation जो कि इम्पोर्टेंट है। दूसरा Explanation की बात करें तो हमारी भीतरी मनोवृत्ति प्रति क्षण नए नए रंग दिखाया करती है। वह प्रपंचात्मक संसार का एक बड़ा भारी आईना है, जिसमें जैसी चाहो वैसी सूरत देख लेना कोई दुर्घट बात नहीं है। ये भी महत्वपूर्ण है आपके एग्जाम के लिए। इस लाइन को बढ़िया से समझ लीजिए एक बार फिर से।
हमारी भीतरी मनोवृत्ति प्रति क्षण नए नए रंग दिखाया करती है। वह प्रपंचात्मक संसार का एक बड़ा भारी आईना है, जिसमें जैसी चाहो वैसी सूरत देख लेना कोई दुर्घट बात नहीं है। तो समझते हैं किस पाठ का है, इसके जो कहानीकार या निबंधकार कौन है, बढ़िया से समझते हैं। तो इस लाइन को आप समझ गए होंगे। तो चलिए Explanation करते हैं। प्रस्तुत पंक्तियां बालकृष्ण भट्ट रचित निबंध बातचीत से ली गई है। लेखक कहता है कि अपने आप से बात कर लेना बातचीत करने का सबसे उत्तम तरीका है। लेखक क्या कहता है कि अपने आप से बात कर लेना बातचीत करने का सबसे उत्तम तरीका है। हमारी भीतरी मनोवृत्ति नए नए रंग दिखाया करती है। यह प्रपंचात्मक संसार है, जिसमें जैसी चाहो वैसी सूरत देख लो, यह दुर्घट बात नहीं है। हम राग द्वेष, ईर्ष्या द्वेष इत्यादि भावों से घिरे रहते हैं। किसी में हम गुण देखना चाहे तो वह दिखाई पड़ेगा, किसी में हम दुर्गुण देखना चाहे तो ही दुर्गुण दिखाई देगा। अतः हमें अपनी मनोवृत्ति पर नियंत्रण रखना होगा। तो ये दो Explanation आपका हुआ। पहला क्या, सच है जब तक मनुष्य बोलता नहीं तब तक उसका गुण दोष प्रकट नहीं होता। तीसरा Explanation की बात करें तो यह भी हमारी तरह गरीब आदमी है, यह भी हमारी तरह गरीब आदमी है। तो इसका Explanation करते हैं। प्रस्तुत पंक्तियां मोहन राकेश द्वारा रचित एकांकी से उद्धृत है। यह भी हमारी तरह गरीब आदमी है, ये आपका मोहन राकेश द्वारा रचित एकांकी से उद्धृत है। लेखक कहता है कि बेटे मानक से उसके दुश्मन सिपाही की प्राण रक्षा की अपील माँ बिसनी करती हुई कहती है, नहीं मानक तू इसे नहीं मारेगा, यह भी हमारी तरह गरीब आदमी है। इसकी माँ इसके पीछे रो रो कर पागल हो गई है, इसके घर में बच्चा होने वाला है, यह मर गया तो इसकी बीवी फांसी लगाकर मर जाएगी। यह भी हमारी तरह गरीब आदमी है। आप समझ गए किस पाठ का है। तो प्रस्तुत पंक्तियां मोहन राकेश द्वारा रचित एकांकी से उद्धृत है। यह भी हमारी तरह गरीब आदमी है। दो बार एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन आपका है। तो जितना भी मैं Explanation बता रहा हूँ इसकी तैयारी आप बढ़िया से कीजिएगा, क्योंकि बात आठ अंक की है। तो यह भी हमारी तरह गरीब आदमी, आप समझ गए। यह एकांकी मोहन राकेश द्वारा रचित एकांकी से लिया गया है। लेखक कहता है कि बेटे मानक से उसके दुश्मन सिपाही की प्राण की रक्षा की अपील माँ बिसनी करती हुई कहती है, नहीं मानक तू इसे नहीं मारेगा, यह भी हमारी तरह गरीब आदमी है। इसकी माँ इसके पीछे रो रो कर पागल हो गई है, इसके घर में बच्चा होने वाला है, यह मर गया तो इसकी बीवी फांसी लगाकर मर जाएगी। अब बात करते हैं फोर नंबर Explanation की। वह घर, वर घर देखकर ही क्या करना है कुंती, मानक आए तो कुछ भी हो, तुझे पता ही है आजकल लोगों के हाथ कितने बढ़े हुए हैं। तो चलिए इसका Explanation करते हैं। प्रस्तुत पंक्तियां मोहन राकेश द्वारा रचित एकांकी से उद्धृत है। लेखक कहता है कि कुंती बिसनी से कहती है, बेचारा जल्दी घर वापस आ जाए और आकर बहन के हाथ पीले करे, सब सहेलियां तो एक एक करके चली गई। तब बिसनी कहती है, वर घर देखकर ही क्या करना है कुंती, मानक आए तो कुछ हो भी, तुझे पता ही है आजकल लोगों के हाथ कितने बढ़े हुए हैं। बिसनी मानक की इंतजार में है, उसके आने पर ही लड़की की शादी हो पाएगी। तो चौथा जो आपका Explanation है बढ़िया से समझिएगा एक बार फिर से। वर घर देखकर ही क्या करना है कुंती, मानक आए तो कुछ हो भी, तुझे पता ही है आजकल लोगों के हाथ कितने बड़े हुए हैं। सबसे पहले तो आपको ये जो प्रस्तुत पंक्तियां दिया है आपको ये पकड़ में आ जाना चाहिए कि किस पाठ से है। तो प्रस्तुत पंक्तियां मोहन राकेश द्वारा रचित एकांकी से उद्धृत है। लेखक कहता है कि कुंती बिसनी से कहती है, बेचारा जल्दी घर वापस आ जाए और आकर बहन के हाथ पीले करे, सब सहेलियां तो एक एक करके चली गई। तब बिसनी कहती है, वर घर देखकर ही क्या करना है कुंती, मानक आए तो कुछ हो, तुझे पता ही है आजकल लोगों के हाथ कितने बढ़े हुए हैं। बिसनी मानक इंतजार में है, उसके आने पर ही लड़की की शादी हो पाएगी। पांच नंबर बात करें तो मनुष्य को अपने विश्वासों पर दृढ़तापूर्वक अडिग रहने का प्रयत्न करना चाहिए। मनुष्य को अपने विश्वासों पर दृढ़तापूर्वक अडिग रहने का प्रयत्न करना चाहिए। तो चलिए व्याख्या करते हैं। भगत सिंह कहते हैं कि क्रांतिकारी जेल की सजा भोगकर भी स्वतंत्रता की लड़ाई को आगे बढ़ाते हैं। भारतीयों को भी अपने विश्वासों पर दृढ़तापूर्वक अडिग रहने का प्रयत्न करना चाहिए। मृत्युदंड, जेल दंड या फांसी दंड से उन्हें डरना नहीं है। देश को आज़ाद करने के विचार पर दृढ़ और अडिग रहना है। पांचवा Explanation बढ़िया से समझिएगा। मनुष्य को अपने विश्वासों पर दृढ़तापूर्वक अडिग रहने का प्रयत्न करना चाहिए। भगत सिंह कहते हैं कि क्रांतिकारी जेल की सजा भोग कर भी स्वतंत्रता की लड़ाई को आगे बढ़ाते हैं। भारतीयों को भी अपने विश्वासों पर दृढ़तापूर्वक अडिग रहने का प्रयत्न करना चाहिए। मृत्युदंड, जेल दंड या फांसी दंड से उन्हें डरना नहीं है। देश को आज़ाद करने के विचार पर दृढ़ और अडिग रहना है। तो ये आपके हो गए पांच व्याख्या जो कि आपके एग्जाम के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है।